Hello friends, welcome to my channel wow eatables in arpita's kitchen. मैं हूं अर्पिता और आज आपके लिए लेकर आई हूं parwal की एकदम यूनिक रेसिपी। जो लोग parwal बिल्कुल पसंद नहीं करते ना, वो भी इसे उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे। आपने paneer do pyaza खूब खाया होगा ना, आज हम बनाएंगे parwal do pyaza. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने इधर ये parwal लिए हैं, ये 400 ग्राम parwal है और इसको अभी हम छील लेंगे। तो बस इसकी जो ऊपर की स्किन होती है ना, उसको निकालना है। तो ऐसे स्क्रैच कर सकते हैं आप इसे नाइफ से, तभी वो निकल जाएगी इजीली। ऐसे बस स्क्रैच करते जाएं। और क्योंकि हमें ना इसकी पूरी स्किन नहीं निकालनी है, जो ऊपर की मोटी लेयर होती है उसको नहीं निकालना है, सिर्फ हल्का सा स्क्रैच करना है। ये देखिए, बस इस तरीके से हमें छील लेना है इसको। और अभी मैं दूसरा तरीका बताती हूँ, पीलर से भी आप इसे कर सकते हैं, बट बहुत हल्के हाथ से। ये देखिए, बहुत हल्के हल्के हाथ से ऊपर की स्किन को छीलते जाएंगे बस। ये देखिए, बस हो गया। एक बार मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए, ऐसी मोटी लेयर आपको नहीं निकालनी है, बस इस तरह से हल्के हल्के हाथ से छीलना है। तो ये सारे parwal छिलकर रेडी हो चुके हैं। अभी हम इनके एजेस निकाल देंगे। तो उसके लिए मैं एक चॉपिंग बोर्ड ले रही हूँ और ये देखिए, साइड से एजेस इनके कट कर देंगे और फिर इसे इस तरह से बीच से दो टुकड़ों में काट देना है। अगर parwal अंदर से येलो लगे या ज़्यादा पका हुआ लगे तो उसके जो बीज हैं उनको निकाल दें, क्योंकि पका हुआ parwal बिल्कुल भी नहीं चलेगा। कई बारी पिंक कलर का भी निकल आता है parwal अंदर से, तो उसमें उसको तो बिल्कुल छोड़ ही दें, उसको तो यूज़ ही ना करें। और अगर हल्का हल्का पीला भी लग रहा है तो ये बीज निकाल दें। ये देखिए, इस तरह से सारे parwal कट कर तैयार हो चुके हैं। अभी हमें क्या करना है कि ये प्याज जिसको मैंने मोटा-मोटा काटा है, अदरक और लहसुन, इनको एकदम बारीक चॉप करना है। तो मैं एक चॉपर की हेल्प से इन्हें चॉप कर रही हूँ, आप काट सकते हैं। इनकी प्यूरी नहीं बनाना है, सिर्फ चॉप करना है। तो बारीक बारीक करना है, इसलिए मैं चॉपर यूज़ कर रही हूँ। देखिए, अच्छे से चॉप हो चुका है एकदम बारीक। अभी चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर ये मैंने कढ़ाई गर्म होने रख दी, उसमें मैं ऐड कर रही हूँ ऑयल। ऑयल गर्म हो चुका है, इसमें अभी ये parwal डाल देंगे। parwal को अच्छे से फ्राई कर लेना है गोल्डन ब्राउन होने तक। तो देखिए, मैंने अभी आधे डाले हैं, थोड़ा सा साइड करके इन्हें मैं बाकी के भी डाल दूँगी अब। और इनको मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। ये देखिए, parwal फ्राई हो चुका है। अभी मैं इसे प्लेट में निकाल लूँगी।
परवल अच्छे से फ्राई हो चुका है। अभी बाकी बचे हुए ऑयल में हम ऐड कर देंगे आधा चम्मच जीरा, एक तेज पत्ता और इसके बाद अभी हम डाल देंगे जो हमने अदरक, लहसुन और प्याज को चॉप करके रखा था और इसको अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। अदरक, लहसुन, प्याज अच्छे से भून चुका है। चार से पाँच मिनट तक सिम गैस पर मैंने इसको भूना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर। बस इसके साथ भी इसे एक मिनट तक भून लेंगे और बस इसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम टमाटर। टमाटर को भी मैंने एकदम बारीक चॉप किया है चॉपर में ही, इसका भी प्योरी नहीं बनाना है, बारीक बारीक चॉप करना है बस। अगर टमाटर बारीक चॉप भी नहीं करेंगे तो उसको हम बाद में मैश कर सकते हैं। टमाटर डालने के बाद इसे वापस से चार से पाँच मिनट तक अच्छे से भून लिया है। अब ये देखिए ऑयल भी सेपरेट होने लगा है, तो इस टाइम पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ नमक, साथ में धनिया पाउडर और इसको भी डालने के बाद एक मिनट तक भून लेंगे। अभी इसमें ऐड कर देंगे हम हाफ़ कप पानी और इसको मिक्स कर देंगे। पानी थोड़ा कम लग रहा है तो थोड़ा सा पानी और मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, वन फोर्थ कप जितना, और बस इसको मिक्स कर देंगे, एक बॉयल आने देंगे। देखिए बॉयल आ चुका है अभी अच्छे से। अभी इसमें ऐड कर देंगे परवल। अभी इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको फिर कवर करके सिम गैस पर पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। दो से तीन मिनट के बाद एक बार इसको चला देंगे। तो मैंने एक बार ओपन किया है इसको बीच में और चला दिया है अच्छे से, और उसके बाद फिर से इसे कवर करेंगे और दो मिनट तक पकने देंगे। दो मिनट हो गया है, अभी इसे ओपन करके चेक कर लेते हैं। ये देखिए परवल एकदम पक चुका है अभी। तो अभी हमें इसमें ऐड करना है क्यूब्स में कटी हुई प्याज और इसमें ऐड कर देंगे अभी क्यूब्स में कटा हुआ टमाटर। टमाटर का मैंने अंदर का पल्प निकाल लिया है और साथ ही में डाल देंगे ऐसे ही कटी हुई शिमला मिर्च। शिमला मिर्च से इस सब्जी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो शिमला मिर्च को स्किप ना करें, बहुत ही मज़ेदार टेस्ट देती है ये इसमें। और अभी बस इसमें ऐड करना है हमें थोड़ा सा गरम मसाला। ये मेरा घर का बना हुआ गरम मसाला है, इसलिए मैं बहुत थोड़ा सा डाल रही हूँ। अगर आपका मार्केट वाला है तो थोड़ा ज़्यादा डालें। बस इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और साथ में अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हरी धनिया। तो देखिए ये कटा हुआ हरा धनिया मैं इसमें डाल देती हूँ और बस अभी इसे कवर करके ना एक मिनट, एक मिनट से भी थोड़ा कम ही हम इसको पकने देंगे, बस बहुत ही हल्का सा, क्योंकि हमें ना शिमला मिर्च का कलर चेंज नहीं करना है और उसको बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं करना है। ये थोड़ा क्रंची रहता है ना तो ज़्यादा अच्छी लगता है। तो ये देखिए सब्ज़ी बनकर एकदम रेडी हो चुकी है। तो गैस कर देते हैं ऑफ और सब्ज़ी को कर लेते हैं सर्व।
सर्व करने के बाद थोड़ा सा हरा धनिया से और गार्निश कर देते हैं इसको और ये हमारी परवल की मज़ेदार बहुत ही डिलीशियस माउथ वाटरिंग सब्जी बनकर रेडी हो गई है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है।